हर हिंदुस्तानी को ये बात का गर्व होगा। जब लाल किले पर से मुझे पहली बार देश के सामने अपनी बातें रखने का सौभाग्य मिला था और मैंने स्वच्छता का विषय छेड़ा, सब लोगों के लिए अचरज था कि कैसा प्रधानमंत्री है, लाल किले पर से शौचालय की बातें कर रहा है, स्वच्छता की बातें कर रहा है। अब तक तो हमने बहुत बड़ी-बड़ी बातें सुनी हैं, बड़े-बड़े आंकड़े, बड़ी-बड़ी योजनाओं के नाम यही लाल किले से सुना है। ये कैसा प्रधान सेवक आ गया है कि वो शौचालय की बात कर रहा है, स्वच्छता की बात कर रहा है। बड़ा अजूबा था लोगों के लिए। लेकिन भाइयों बहनों, एक वर्ग के लिए अजूबा हो सकता है, उनके लिए आश्चर्य हो सकता है, लेकिन मैं जिस पार्श्वभूमि से आया हूं, जिस जिंदगी को जी करके निकला हूं, और इसलिए इन चीजों की जिंदगी में क्या अहमियत होती है, इन बातों को मैं भली भांति अनुभव कर सकता हूं। देश के छोटे-छोटे लोगों को कैसी-कैसी चीजों से गुजरना पड़ता है, ये अपने अनुभव से मैंने जाना है, समझा है। और इसलिए एक बार मैंने कहा था कि मेरी पार्श्वभूमि ऐसी है, मेरा लालन पालन ऐसा है कि जिसमें एक छोटे व्यक्ति को, अत्यंत पीछे आखिरी कतार से आए हुए व्यक्ति को जो अनुभूति होती है, और इसलिए मैंने कहा था कि मैं छोटा हूं और छोटे-छोटे लोगों के लिए बड़े-बड़े काम करके रहूंगा, ये मेरा इरादा है। मैं देशवासियों का आभारी हूं कि स्वच्छता अभियान को जनता ने अपना कार्यक्रम बना लिया, मीडिया ने भी शत प्रतिशत मदद की प्रारंभ में राजनीतिक विरोध के लोगों ने उसका उपहास किया, लेकिन बाद में भी उन्होंने उसकी आलोचना करना बंद कर दिया। एक प्रकार से हर किसी का सहयोग मिला। आजादी के बाद जन समर्थन से शासन कैसे चल सकता है, जन भागीदारी से शासन कैसे चल सकता है, जनता जनार्दन की अगुवाई में सरकार कैसे चल सकती है, इसके अनेक उदाहरण आपने देखे हैं।